आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ ट्राउज़र का एक इतना सुंदर Design शेयर करूँगी जिसे देखने के बाद आप बनाए बिना रह नहीं पाएँगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए आपको ये पतली सी फॉर्म की शीट चाहिए होगी और ये शीट आपको किसी भी tailoring मटेरियल स्टोर से मिल जाएगी। इस तरह की शीट्स बैग बनाने के लिए भी यूज़ की जाती हैं। तो इस तरह से तकरीबन चार इंच चौड़ी मैंने ये शीट ली है और ट्राउज़र के फैब्रिक के साथ इसको मैंने इस तरह सिलाई लगाकर अटैच कर दिया है। चारों तरफ़ सिलाई लगा के हमें इसे अटैच कर देना है और अब हमें इसके ऊपर Quilting करनी है। तो मैं इस तरह से डायगोनल लाइंस यहाँ पर स्टिच कर रही हूँ। बिल्कुल सेम धागे से ही मैं यहाँ पर सिलाइयाँ लगा रही हूँ। तकरीबन एक एक इंच की दूरी पर मैंने डायगोनल लाइंस इस तरह से स्टिच कर ली हैं। ये देखिए, बहुत आसान सा है ये Design और बहुत क्विकली बन जाएगा और बनने के बाद बहुत प्यारा लगेगा। तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इस तरह से डायगोनल लाइंस मैंने एक तरफ लगा ली हैं और अब हम दूसरे डायरेक्शन में डायगोनल लाइंस लगाकर इस तरह के बॉक्सेस वाला एक पैटर्न तैयार करेंगे। ये देखिए, अगर आप बिगिनर हैं तो चौक से पहले डायगोनल लाइंस ड्रॉ कर लीजिए और उसके बाद ही सीधी सीधी सिलाइयाँ लगाइएगा। ये देखिए, इस तरीके से मैंने यहाँ पर डायगोनल लाइंस स्टिच कर ली हैं। अब ये जो हमने क्विल्टेड पट्टी तैयार की थी इसके साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक काट देंगे और इसे सीधा सीधा कर देंगे इस तरह से। और अब एक और प्लेन फैब्रिक का टुकड़ा काटेंगे ट्राउज़र के ही फैब्रिक में से और इसके ऊपर हम इस क्विल्टेड पट्टी को उल्टा करके रखेंगे और इसकी किनारे पर सिलाई लगा देंगे इस तरह से। अब हम इसको सीधा करेंगे और यहाँ पर एक टॉप स्टिच लगाएंगे। अब इसे हमें बीच में से फोल्ड कर लेना है इस तरह और यहाँ पर हम एक सिलाई लगा देंगे इस तरह से। इस क्विल्टेड पट्टी को आप थोड़ी कम या ज़्यादा चौड़ी भी कर सकते हैं और इसी तरह का Design आप अपनी कुर्ती की स्लीव्स पर भी बना सकते हैं। तो ये देखिए, सिलाई लगाने के बाद इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक हमें काट देना है और अब हमें इसके ऊपर बीड्स अटैच करने हैं। तो यहाँ पर मैं बिल्कुल छोटे साइज़ के बीड्स इसके ऊपर अटैच करूँगी। जो हमने सिलाइयाँ इसके ऊपर लगाई थी उनके बिल्कुल बीच बीच में इस तरह से हमें बीड्स को अटैच करना है। जहाँ पर सिलाई का क्रॉस बन रहा है बिल्कुल उसके ऊपर हमें बीड को अटैच कर देना है। ये देखिए, बहुत ही प्यारा लगता है ये Design बनने के बाद।
आप चाहे तो इसके ऊपर हाफ बीड्स अटैच भी कर सकते हैं फैब्रिक ग्लू की मदद से। ये देखिए, इस तरह से मैंने सभी बीड्स को यहाँ पर अटैच कर दिया है और बीड्स अटैच करने के बाद ये पट्टी कुछ इस तरह की दिख रही है। अब यहाँ पर इसके ऊपर अटैच करने के लिए मैंने वाइट कलर की ये Lace ली है। तो इसको आप चाहे तो ऊपर रख के भी अटैच कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे नीचे दबा कर ही अटैच करूँगी। तो नीचे की तरफ हम इस Lace को अटैच कर देंगे। यहाँ पर आप अपनी पसंद की कोई भी Lace ले सकते हैं, वाइट या किसी भी और कलर की भी ले सकते हैं। आप चाहे तो थोड़ी कम या ज़्यादा चौड़ी Lace भी लगा सकते हैं। अब एक डबल एजिंग वाली Lace को हम इसकी दूसरी किनारी पर उल्टा करके रखेंगे और इसकी किनारी को दबाते हुए सिलाई लगाएंगे। और अब हम इसको सीधा कर देंगे इस तरह से और यहाँ पर एक टॉप स्टिच लगाएंगे इस तरह। ये देखिए, अब इस तैयार बॉर्डर को हम ट्राउज़र के आगे उल्टा करके रखेंगे और इस तरीके से हम इसकी किनारी को दबाते हुए सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाने के बाद इसको हम फिर से सीधा कर लेंगे और यहाँ पर भी एक टॉप स्टिच लगाएंगे और इस Design को बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए कितने कम एफर्ट्स में कितना सुंदर सा Design बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए, तो ट्राउज़र का ये Design हमारा बनकर तैयार हो चुका है और अगर आपको ये Design पसंद आया है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching. Bye bye.